नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है तीन अप्रैल, सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। सीबीआई के डायमंड जुबली सेलिब्रेशन का पीएम ने किया उद्घाटन। केजरीवाल ने पीएम को लिखी चिट्ठी, कहा बुज़ुर्गों को दे रेल किराए में छूट। नेता प्रतिपक्ष बनते ही राठौड़ ने दिल्ली जाकर की बड़े नेताओं से मुलाकात। राजस्थान में फिर कई जगह बारिश, ओले, 16 जिलों में येलो अलर्ट। नवजोत सिंह सिद्धू की सिक्योरिटी घटाई, अब मिलेगी वाई प्लस सिक्योरिटी। और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित सीबीआई के डायमंड जुबली सेलिब्रेशन का उद्घाटन किया। कार्यक्रम के दौरान विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक और सीबीआई के सर्वश्रेष्ठ जाँच अधिकारियों के लिए स्वर्ण पदक प्राप्त करने वालों को प्रधानमंत्री ने पदक दिया। इसके साथ ही पीएम शिलांग, पुणे और नागपुर में बने सीबीआई के नए ऑफ़िस का उद्घाटन किया। पीएम ने सीबीआई के ट्विटर हैंडल को लॉन्च किया। भाजपा का तिरालीसवां स्थापना दिवस 6 अप्रैल को है। इस मौके पर प्रधानमंत्री संसद में पार्टी सांसदों को वर्चुअली संबोधित करेंगे। पार्टी ने अपने सभी सांसदों को इस दौरान मौजूद रहने के लिए कहा है। सांसदों से कहा गया है कि वे सुबह करीब साढ़े नौ बजे संसद भवन पहुँच जाएँ। पिछले साल भी बीजेपी ने संसद में अपने सांसदों के लिए इसी तरह का कार्यक्रम आयोजित किया था। भाजपा के एक सीनियर नेता ने बताया कि अगले आम चुनाव से पहले हमारे पास एक साल के करीब समय है। बीजेपी तीसरी बार सरकार बनाकर इतिहास रचने की दहलीज पर है। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने रविवार को प्रधानमंत्री मोदी के नाम एक चिट्ठी लिखी है। इसमें उन्होंने सीनियर सिटीजन्स को रेल किराए में दी जाने वाली छूट को दोबारा बहाल करने की अपील की है। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि रेलवे का अगले साल का बजट 45 लाख करोड़ रुपए का है। बुज़ुर्गों को किराए में छूट देने पर 1600 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। इसे खर्च करने से सरकार गरीब नहीं हो जाएगी। नेता प्रतिपक्ष बनने के दूसरे दिन सोमवार को राजेंद्र राठौड़ अचानक दिल्ली पहुँचे और बड़े नेताओं से मुलाकात की। सबसे पहले राठौड़ लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से मिलने पहुँचे और कुछ देर उनसे चर्चा की। इस दौरान राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सांसद हनुमान बेनीवाल भी मौजूद रहे। बिरला से राठौड़ की ये मुलाकात संसद भवन में हुई। बिरला ने राठौड़ को शुभकामनाएँ दी। राजस्थान में पिछले कुछ समय से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। इसके चलते पूरे प्रदेश में बारिश के साथ तेज ओले गिरे, जिससे किसानों की सारी फ़सलें बर्बाद हो गई है। जयपुर मौसम केंद्र का कहना है कि आने वाले दिनों में भी पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से मौसम में परिवर्तन होने वाला है। इसके चलते एक बार फिर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। राज्य के 16 जिलों में मेघ गर्जन के साथ तेज बारिश की संभावना जताई जा रही है। इनमें अलवर, दौसा, धौलपुर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, सीकर, बाड़मेर, bikaner, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जोधपुर, नागौर और sriganganagar शामिल हैं।
रोड रेज मामले में जेल से बाहर आए पंजाब कांग्रेस के पूर्व प्रदेश प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू की केंद्र व राज्य सरकार ने सिक्योरिटी को कम कर दिया है। जेल से निकलते ही उनकी सिक्योरिटी जे प्लस से घटाकर वाई प्लस कर दी गई है। इसके बाद उन्होंने राज्य व केंद्र सरकार पर गुस्सा भी निकाला। मिली जानकारी के अनुसार पहले नवजोत सिंह सिद्धू के पंजाब में मंत्री होते हुए वाई प्लस सिक्योरिटी ही दी गई थी, लेकिन कांग्रेस सरकार के समय केंद्र ने उन पर हमला होने की आशंका जाहिर की थी, जिसके बाद उनकी सिक्योरिटी को जे प्लस कर दिया गया था। हज 2023 के लिए देश भर से लॉटरी खुल चुकी है। राजस्थान समेत अन्य राज्यों से पहली बार ऐसा मौका होगा जब सभी आवेदन की चाह रखने वाले हाजियों का चयन सफर के लिए हुआ है। इधर राजस्थान राज्य हज कमेटी की ओर से आगामी तैयारियां शुरू कर दी गई है। राजस्थान से इस साल छह हजार एक सौ चौंसठ यात्रियों को हज करने का मौका मिलेगा। राजस्थान राज्य हज कमेटी के मुताबिक सबसे कम उम्र में बालोतरा के तेरह साल की आफरीन बानो, सबसे बुजुर्ग लोगों में जयपुर के उन्यासी वर्षीय वाहिदा बेगम, जैसलमेर के छियासी वर्षीय मैद खान हज के पाक सफर पर जाएंगे। कोटा चंबल रिवर फ्रंट पर दुनिया की सबसे बड़ी घंटी लगाई जाएगी। इस घंटे ने बनने से पहले ही पांच वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर इतिहास रच दिया। इसके साथ ही इस घंटे को बना रहे इंजीनियर देवेंद्र कुमार आर्य एशिया के पहले ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जिन्होंने एक साथ पांच बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। इंजीनियर देवेंद्र कुमार आर्य ने बताया कि कोटा की धरती पर भी पहली बार पांच वर्ल्ड रिकॉर्ड एक साथ बने हैं। आर्य ने दावा किया कि अभी घंटी की कास्टिंग होने तक कई और वर्ल्ड रिकॉर्ड कोटा की धरती पर बनने वाले हैं। राजस्थान बीजेपी ने एक अप्रैल से अल्पकालीन विस्तारक अभियान शुरू किया है। इस अभियान में अल्पकालीन विस्तारकों को नमो वॉलंटियर नाम दिया गया है। ये अभियान 10 अप्रैल तक राजस्थान की सभी 200 विधानसभाओं में चलाया जाएगा। बीजेपी प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में पार्टी की ओर से शुरू किए गए नमो वॉलंटियर अभियान की चर्चा की गई। अभियान के तहत देश के सभी 200 विधानसभा कार्यकर्ता अल्पकालीन विस्तारक के रूप में कार्य करेंगे। विस्तारक लोगों से संपर्क कर पार्टी की राजनीति, केंद्र की योजनाओं से जुड़ेंगे। राजस्थान विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष पर राजेंद्र राठौड़ और उपनेता प्रतिपक्ष पर डॉक्टर सतीश पूनिया की नियुक्ति न सिर्फ राजनीतिक गलियारों पर चर्चा बनी हुई है, बल्कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी ये चर्चा का विषय बना हुआ है। इस सियासी हलचल की माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर पर तो इतनी ज्यादा चर्चा होने लगी है कि ये विषय देश दुनिया के अन्य खबरों के साथ टॉप ट्रेंड करने लगा है। एक वक्त ऐसा भी आया कि राजस्थान विधानसभा ट्रेंडिंग सूची के टॉप फाइव तक पहुंच गया। ट्विटर पर राजस्थान विधानसभा विषय पर चर्चा टॉप फाइव पर चौथे नंबर पर जा सकती है। राजस्थान में बैलेंस ऑफ पावर बनने के मकसद के साथ बहुजन समाज पार्टी एक्टिव मोड पर है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि चुनावी वर्ष में पार्टी की गतिविधियां अब ग्राउंड पर नजर आने लगी है। फिलहाल दो बड़े अभियानों के साथ बसपा शहरों के साथ गांव में भी अपनी पकड़ मजबूत बनाने की कवायद में नजर आ रही है। राजस्थान बसपा इन दिनों यूथ वोट बैंक को भी टारगेट करके चल रही है। यही वजह है कि हालिया में शुरू हुए एक बूथ दस यूथ अभियान के तहत बूथ स्तर पर युवा नेतृत्व तैयार किए जाने के प्रयास जारी हैं। राजस्थान सरकार ने भले ही बेरोजगार को संबल प्रदान करने के लिए शिक्षित बेरोजगार भत्ता योजना चालू कर शिक्षित बेरोजगार को आर्थिक मजबूती प्रदान करने का दावा किया जा रहा हो, लेकिन सवाई माधोपुर जिले में रोजगार भत्ता पाने वाले युवा प्रशासन और विभागीय अधिकारियों की अनदेखी की समस्या से जूझ रहे हैं। स्थिति यह है कि जिले में पाँच हजार बेरोजगार अभ्यर्थियों ने आवेदन कर रखा है और जैसे तैसे कर दूर दराज क्षेत्र में इंटर्नशिप के लिए भी पहुंचे, लेकिन समय पर बेरोजगार भत्ता नहीं मिलने से आशार्थी इंटर्नशिप से भी किनारा कर रहे हैं। एक तरफ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सरकार शिक्षा को निःशुल्क बनाने के लिए काम कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनके ही विभाग उनकी मंशा पर पानी फेर रहे हैं। राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल ने एनसीईआरटी की किताबों की कीमतों में 20 फीसदी बढ़ोतरी की है। गौरतलब है कि प्रदेश में कक्षा 6 से 12वीं तक एनसीईआरटी की किताबों को लागू किया गया है। राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल सचिव विनोद पुरोहित ने बताया कि कीमत इस सत्र से बढ़ाई गई है, लेकिन एनसीईआरटी से कम ही कीमत रखी गई है। गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी की ओर से 26 मार्च को आयोजित राज्य पात्रता परीक्षा सेट के ऑनलाइन आवेदन पत्र में परीक्षार्थी 5 अप्रैल से संशोधन कर सकेंगे। विश्वविद्यालय ने सेट में उपस्थित रहे विद्यार्थियों की ओर से भरे गए ऑनलाइन फॉर्म में कुछ संशोधन का मौका दिया है। इसके लिए टाइम फ्रेम व दिशा निर्देश के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है। विद्यार्थी 5 अप्रैल सुबह 10 बजे से 7 अप्रैल देर रात 12 बजे तक स्वयं के एसएसओ आईडी से ऑनलाइन संशोधन कर सकेंगे। चित्तौड़गढ़ जिले में भदेसर के आसावरा पीएचसी में चोरी हो गई। अज्ञात चोरों ने लगभग अस्सी हजार से एक लाख रुपए तक के सामान चोरी कर लिया। चोर पीछे के रास्ते से घुसे थे। मुख्य खंड चिकित्सा अधिकारी ने चोरी की सूचना पुलिस को दी है। आसावरा पीएचसी के इंचार्ज डॉक्टर भूपेश अरोड़ा ने बताया कि पीएचसी हॉस्पिटल में रात को पीछे की दीवार कूदकर चैनल गेट का ताला तोड़कर अज्ञात चोर अंदर घुसे। हॉस्पिटल से रात के समय कंप्यूटर, एलईडी, प्रिंटर मशीन, कई टॉवल्स, चेयर, प्लास्टिक कवर सहित करीब एक लाख रुपए का सामान चोरी करके ले गए। आरपीएससी सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा के पेपर लीक मामले में फरार चल रहे इनामी सरगना शेर सिंह मीणा की महिला मित्र को गिरफ्तार कर लिया गया है। महिला बैंक कर्मी होने के बावजूद शेर सिंह की कमाई में हिस्सेदार रही है। उस पर आरोपी से संपर्क में रहकर सहयोग करने और पनाह देने का आरोप है। एसपी विकास शर्मा ने रविवार शाम पत्रकारों से बातचीत करते हुए बताया कि मूलतः झुंझुनू हाल ही की निवासी अनिता मीणा को गिरफ्तार किया गया है। उसे उदयपुर पुलिस ने जयपुर से ही गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि अनीता मीणा विवाहित है और एक बैंक में कर्मचारी है। वो शेर सिंह की सहयोगी रही है और साथ काम करती रही है।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।